हमशकार दोस्तों तो आगत और अब इनंदन आप सभी का अब आजाओ अब सारी चीजें वो प्रोपर ले ली हैं अब आप सेर कर दो सेशन को अब आप सेर कर दीजेगा अब आप सभी विद्यारती वह वह पार जूड़ जाएं और अब आपन जो है वह वह पेपर का आपको सेर कर दो सेर कर दो अब सेर कर दो कोई दिकत नहीं है अब आल इस वैल सब कुछ ओके है अब दे धनादन अपन सोल्यूशन कर दो कर दो कर दो कमेंट्स आप लोगों के भी आये नहीं है करते रहना आप कमेंट्स वैदी कत नहीं है आप आजाओ अब पहला क्योशन देखिए आप लोगों के सामने यहां पर दिया हुआ है तो ओके रिपोर्ट गुर्जी सोनो सर्मा अब आया आपका कमेंट्स अब बिल्कुल सही है अब मैं एक दम आजो अब समय पहले काप इखराब हो गया है फटा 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 जो इदर देखो पहला क्योशन आए एक उपकरने जो दो लेन या एक ही लेन के दो खंडों को जोड़ता है यह तो जीके टाइप का परसन है फिर भी मैं आपको बता देता है उसमें राउटर जो है यह जोड जो मैंने आपको बिल्डिंग वाला पढ़ाया था अपनी जो यूनिट है बिल्डिंग वाली बिल्डिंग भवन बिल्डिंग वाली जो मैंने आपको यूनिट पढ़ाई थी उस बिल्डिंग वाली यूनिट में से है और जो MCQ थे जो MCQ मैंने आपको दिया थे वहाँ जा का सभी जवाब हो गया हाँ राम राम सभी को राम राम विकास अभी कटोफ भी बता दूंगा अब एकदम सही चल रहा है नो के रिपोर्टे टोटल चलिए फिर इसके बाद में आगे चलते हैं अगला प्रसन आप लोगों के जो आया था अगला कोशन यह आया था आपके कोशन नमबर तीन पर देखिए गोर फरमाईए कोशन संक्या तीन और कोशन नमबर तीन था कि फोम फोम आग बुजाने वाला या तो गैस कार्टेज परकार या परकार का हो सकता है देखो कोशन नमबर जो तीन है वो आपकी यूनिट नमबर 10 से आया है Fire Asta Goinsur Fire Asta Goinsur ठीक है आराम से आप लोगों के पास पूरी की पूरी PDF है उनमें से बढ़िया तरीके से मैच करना सारी एक एक चीज लिख रहा हूँ कौन सी PDF से आया है कहां से आया है Unit No.10 में जो Fire Asta Goinsur पढ़ा है वहां जाके देख लेना कि जो आग बुदाने के लिए यह जो आग बुदाने के लिए उनकी पड़ कुसर यह जा ऊव् genre यहां इजरी Keeping चाहंवा है कि जो आग बुदाने के लिए हम जोlich Insur ऐगनी समगयनित्रों का तक होईरौिक प्रेसर होता है जो प्रती 5 साल पर hydraulic pressure होता है प्रती 5 साल पर hydraulic pressure होता है यह मैंने आपको वहां लिखा रहा है आराम से unit number 10 फाइरेस्ट अगुईजर की PDF खोलना और चेक कर लेना अगला प्रसन है यह आपके GK का प्रसन है चार नंबर आपका GK का प्रसन है आगे चलते हैं question number 5 यह रहा question number 5 के आया था देखिए question number 5 था deluge प्रनालियों में खालिस्तान प्रकार के spring color लगाए जाते हैं दोस्तों deluge प्रनाली पूछा आप से ठीक है और deluge जो प्रनाली होती है यह अंदर जो लगाए जाते हैं कर देखिए यह question जोड़ा जूम कर देता हूं यह मेरे pdf में से नहीं है question number 5 आगे चलते है question number 6 के लिए चलते है यह रहा question number 6 बड़ा zoom कर देता हूँ okay देखो question number 6 आपके सामने आगया question number 6 कहां से आए LPG का रंग क्या होता है भी मैंने बता दिया था आपको कि LPG का रंग बे रंग होता है LPG का किसी प्रकार का कोई रंग नहीं होता है LPG color less होती है दोस्तो ना इसमें गंद होती है ना रंग होता है तो इसका पता चले इसके लिए इसमें गंद के लिए एथिल मरकेफटेन नामक पदार्थ इसमें मिला दिया जाता है यह आया है आपका unit number 1 unit number 1 से जिसका नाम है chemistry of fire chemistry of fire से अगला प्रसन है weight riser system में vertical pipe का आकार खालिस्तान mm आंत्रिक व्याज से कम नहीं होना चीए तो vertical अपन pipe लगाते है ना वो vertical pipe weight riser में weight riser का मतलब है वो pipe जिनमें पानी हमेशा बरा रहता है जिनमें हमेशा नहीं बरा रहता है वो dry riser कहलाते है weight riser यानि जिसमें पानी हमेशा बरा ही रहेगा उसका जो vertical pipe है उसका जो व्याज से वो कितने mm से जो है वो कम नहीं होना चाहिए यहाँ पर यह बात आपसे पूछिए ठीक है और मैंने आपको कफी बार बताया हुआ है जब riser मैंने पढ़ाया था तो riser unit number 2 में है वहाँ के प्रसन उठा के देखना मैंने आपको कहा था लगबग 63 mm मैंने बताया था लेकिन ऐसा कोई विकल्प यहाँ है नहीं तो 50 mm विकल्प है तो यह अपना सी हो जाएगा आपको बताया हुआ है यह आपको बताया हुआ है डिजिट और आपके कोशनों में भी है जो PDF मैंने डाली थी उसमें भी है MC क्यू जो है उसके अंदर भी यह जुड़ा हुआ है ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं आगे चलते हैं अगला प्रसंट के रहा यह है दोस्तों अगला कोशन कोशन नमबर आठ के रूप में क्या है कि वह तापमान जिसपर कोई तरल उबलता है और वास्प बन जाता है अरे बाई उबलेगा और वास्प बनेगा ये आपको कहां से आया है बताऊं क्या ये question number 8 है आपके लिए unit number 1 unit number 1 जिसका नाम है chemistry of fire chemistry of fire उसकी pdf number 3 से pdf number कितने से 3 से pdf number 3 से ये question आया है unit 1 chemistry of fire की pdf number 3 में जाके देख ले ना बाकाइदा मैंने आपको इस तरह से जो है एक डायग्राम बन지도 आये था उसमे दर्वफण बराता क्या पड़ाएतon क्या जैब उसको पर उसमें वह क्या कलांएगा boiling कहलाएगा एक बच्चेर ने बोला है वोला सर प 201 राइट कौन कों पहवाले का उसे पहले वारे का अवाले का इसवाले का मत्पन होगा उसमें वह 63 होता है वैसे ठीक है तो 63 की जागे पैसे आप उसमें ले सकते हो का एक-धो कोशन तो सभी है जिनमें थोड़ासा है भी कि यहभी सही है यह यह आपके GK का प्रसन है, अगला अपन फायर का कोशन देखें, तो यह आ गया, परसन संक्या 10, अभी मैंने आपको जस्टी बताया है, कि LPG में ना गंद होती है, ना रंग होता है, तो उसमें गंद के लिए कौन सा एजेंट मिलाते हैं, तो LPG में मरकेप्टेन मिलाते हैं, क यूट्यूब पर मेरी डेमो की पहली क्लास पड़ी ना, जिसके सबसे ज़्यादा व्यू है पूरे इंदूस्तान में, ठीक है, उसके अंदर मैंने आराम से, बिल्कुल यूट्यूब के क्लास में मैंने आपको बता रहा है, ठीक है, हाँ बही संदीब सांगा, नमस्कार भ येलो, अजो भी आ, अगला प्रसन आ गया है, क्योंजन num. 11 का है, क्यों सा बंधा है, फ्लेम यूइंदिन अ खाले से, इंदर नहीं लिखा है, कहां से यूंजन से काम करता है, हां, ये पडाइवे से नहीं है था राओग फ्लीम कटिंग का मितलब क्या होता है प्लेम 먀नि आग जो गस बैलकंग कीसी कतर होता है जिसमें से गाइसजलती स्पीट से कई जाएंक लगा तो तो उसमें क्या होगा do oxygen किस नहीं हो जलेगा वैं किसी पदात को जलाने के लिए oxygen काम आनीची है वैसे देखा जाए तो यह unit number 1 का प्रसन हो गया कोई भी पदार जल रहा है flame cutting उपकरण में acetylene gas क्या होगा अरे जलेगी acetylene gas तो जलेगी तो किसके साथ जुड़ेगी oxygen की उपसितिम जलेगी तो simple प्रसन था बताया हुआ है थोड़ा सा दिमाग गुमाने का था हालांकि PDF में से सीधा सीधा नहीं है लेकिन आराम से यहां से आप देख सकते हो कि सीधा स प्रसन था अगला प्रसन आजो question no.12 19.5% oxygen इस्तर को खालिस्तान इस्तिति में माना जाता है ये प्रसन आपको बता दूँ प्रसन संक्या 12 परसन संक्या 12 unit no.1 PDF no.1 परसन संक्या 12 है unit no.1 और PDF उसमें 3 PDF है पहली unit में पहली unit का नाम है Chemistry of fire सी ओफ लिख देता हूं में पहली यूनिट के PDF नंबर 1 के अंदर वहाँ पर मैंने आपको बता रखा है कि किसी पदार्थ को जलने के लिए 16% oxygen क्या आउशक्ता होती है यह मैंने कहा था आपको 16% होनी चाहिए इससे कम नहीं होनी चाहिए लेकिन यहाँ इसने दे दिया 19.5 अरे 21 होती है न टोटल 21% oxygen है तो इसने 16 से और उपर लिख दिया तो 16 क्या है सामन्ने है मैंने साप लिखा रखा है कि 16 क्या है सामन्ने value है अब इससे ज़्यादा होगी तो उच्छी बात है अगर इससे लेने में भी आसानी है किसी पदार्थ के जलने में भी एकदम आसानी है यानि सामन्ने कंडिशन है ठीक है यूनिट नमबर एक chemistry of fire की pdf नमबर एक में 16 पर्चन लिखा रखा है इनोंने 19.5 लिख दिया यहां कोई बात नहीं ठीक है कोशन नमबर 13 की और बढ़ते हैं दोस्तों यह रहा बिलकुल as it is as it is जो घदे ही कह रहे इतना कि आया नहीं है मेरे पड़ायवें से पेपर उनको कह दो भी या खोल के बैठ जाओ pdf खोल के बैठ जाओ सामने और pdf में चेक करते चलना ठीक है pdf में चेक करते चलना 90% से उपर हालांकि लगबग पूरा है लेकिन 90% कोशन तो ऐसे है ठोरी के जो डिक्टों है लाइन चेंज नहीं अभी आ जाओ देखो यह रहा है खालिस्तान एक निमंतम तापमान है जिस पर कोई पदार्त हवा के मिसरण में जवलन सील वास्प का उत्सरचन करता है इस पर स्टूप से लिखा रखा है यूनिट नमबर एक की pdf नमबर तीन खोल के देख लो यूनिट नमबर एक की यूनिट नमबर एक chemistry of fire की pdf नमबर तीन pdf नमबर तीन के अंदर इस पर स्टूप से मैंने आपको flush point बता रखा है flush point मैंने आपको लिखा रखा है वहाँ पर तुरंत जलने के लिए या चणिक जलने के लिए कुछ देर जलने के लिए जो होता है तापमान क्या होता है वो होता है फ्लेस पॉइंट तो इसका जवाब हो गया फ्लेस पॉइंट क्रिशन नमबर तेरा अरे PDF खोल के देखो यह थार था कि जांच करो जो मैं बता रहा हूं साथ के साथ खोल के भी देख लो यूनिट नमबर एक की PDF नमबर तीन खोल के चेक करो उसमें जो 4-5 Slides न उनमें से चेक करो अभी पता चल जाएगा चेक करलो पता चल जाएगा और यह वीडिव में यूनिट नमबर तीन खोल लो और यूनिट नमबर तीन जो है उसमें चेक करो पासपन नमबर कौन सी केटेगरी से है पच्पन नंबर कौन सा पूरा लिखो ये गिराज वर्माने को लंबा चोड़ा लिखा है मैं पढ़ लेता हूँ सर मैंने आपकी एप से जुनियर अकाउंटेंट की क्लास का कोर्स करिए है सर प्लीज बताएं उसमें क्लास पूरी अधूरी नहीं है पूरी है उसमें एक या दो यूनिट बची हूँ है जो आपके जनवरी के अंदर ही स्टार्ट होई है ना वो आपके जनवरी में स्टार्ट होँगी उसको अधुरा होना नहीं कहते है अभी तो continue चल रहा है वो मैंने यह थोड़ी नहीं कह दिया कि वो कोर् सब्जेक के प्रसनों में आगे चलते हैं यह प्रसन अगे अपने पास ठीक है यह रहा प्रसन नमबर 16 से आजाओ भाई अराम से खोल के देखना मैं तो एक बार तो यह चाहरा था कि मैं PDF भी साथ के साथ खोलो लेकिन मैं इतना आई टेक नहीं हूं मुझे नहीं आता यह तो साथ के साथ खोल के आपको PDF भी यहीं पे मैं चेक कर वाऊं यह रहा है SQL यह क्या है यह तो डेटाबेस है कोई GK का परसन है लेंग्वेज ठीक है यहाँ प्रसन संक्या 17 पर आजाओ भाई दिख तो रहा है क्या परसन संक्या 17 दिख रहा है अभी देखूंगा जाएग अधाटवाल इस अधरिक ऑली आजाएंगी गोई दिख रहा है ना होगा साहिद जवलन शील तरल पदार्त में आग बुझाने के लिए उच्छ वेग परनाली का उपयोग किया जाता है जिसका फ्लेस बिंदू से उपर होता है देखो जवलन सील पदार्तों को बुजालने के लिए जो मद्य में वेग परनाली उपयोग में लेते हैं वो मद्य में वेग परनाली तो होती है 65 degree centigrade से नीचे ये direct पडायव में से नीचे ये PDF में से नीचे कुछ को संतो देखो मैं भी बगवान नहीं हो कि पूरे के पूरे 100% या जाए मैं गराओ 90% आपको भी मैं दिखाऊंगा जो अपने ये अप से डारेक्ट ली इसका 65% से उपर हो जाएगा ये सही जवाब है इसका फिर देखो अगला परसन में आपको पहले ही बता चुगा वैसे ये तो सामने सा परसन है कि हवा की तुल्ला में CO2 हवा की तुल्ला में भारी होती है 53% भारी होती है बता चुगा अगला परसन देखो ये है गुन्नीस वाँ थोड़ा इसको और जूम करता हूँ गुन्नीस नंभर परसन जो है मैं बता दूहा आपको इसमें आएगा A और युनिट नंभर 2 Fixed Fire Fighting PDF नंबर 2 ये आया है ये परसन एैई आयेज़े जाया unit नंभर 2 Fixed Fire Fighting Installation से एप है पाई मतलब फिक्स्ट फायर फाइटिंग इंस्टालेशन से और इस यूनिट की PDF नंबर दो उठा के देख लो इस पस टूप से चित्र के साथ डाइग्राम स्प्रिंकलर जो है मैं बता रहा हूं कि कौन सी PDF में कहां पर है कौन सी उनिट में मेरी क्लास अभी ये complete solution करवाने के बाद आप लोग जो है मैच करना ठीक है मैच करना तब आँके खुलेंगी आपकी अगला परसन है अगनी समन उद्देश्यों के लिए एक इमारत में इस्थापित एक लंबवत पाइप जो पानी से इस्थाई रूप से चार्ज होता है यहां देखो यह तो पता चल गया कि इमारत में पाइप जा रहा है मतलब राइजर है मतलब क्या है राइजर और लेकिन यह रहा है इस्ताई रूप से चार्ज है मैंने आपको दो टाइप इस तरह से बता रखी थी एक weight riser और एक dry riser इस तरह से दो वरणन की थे उसमें weight riser के नीचे पहली line ditto यही लिख रखी है कि यह इस्ताई रूप से बरे होते हैं इस्ताई रूप से चार्ज होते हैं पहली line यही लिखी थी इस्ताई रूप से चार्ज होते है अब पान नीच से बरे हैं तो dry तो होंगे नहीं कैसे होंगे weight होंगे यह प्रसंद डिटो कहां से उठके आया है 20 नमबर का unit नमबर 2 PDF नमबर 4 इसनों आया है unit number 2 unit number 2 कौन सी fixed fire fighting installation और इसकी PDF नमबर 4 में चेक कर लो अभी चेक कर लो चाहिए खोल के अभी PDF खोल के चेक कर लो सताउन नहीं लिखावा सताउन नहीं लिखावा है 53 लिखावा है ठीक है सताउन लिखावा है 53 नहीं लिखावा सताउन लिखावा है अभी चाहूंगा ये सही बताया भाई ने सनी राजपूत थेंक्यू वो थोड़ा फ्लोवेंस में निकल गया 53 गलती से ठीक है तो ये 57 लिखावा है ये 57 लिखावा है वीसवा परसन आया है unit number 2 की पीडियेप नमबर 4 खोल के देखो जिसमें राइजर के मैंने दो प्रकार बता रहे है वेट और ड्राइ वेट के अंदर पहली लाइन यही लिखी हुए कि ये इस ताई रूप से पानी से चार्ज होते है ते पर हल पजा आ रहा है ओके भाई राकेश पतवा धन्यवाद चलिए अगले प्रसंद के ओर चले आजाओ भाई अगले प्रसंद अरे स्क्रीन सोट लेते जाना कौन सा प्रसंद कौन सी पीडियेप में से है पुरा बना रखा है मने के दगो पूरा पुलिंदा जो है वो मने बना रखा है लिख रखा है कि कौन सा कोशन कहां से आए बिल्कुल चेक कर लेना और मेरे से इसकी जो फोटो है वो भी आप चाहू तो मंगवा लेना कोई दिकतनी और आराम से बैठे वेटे चेक कर लेना ठीक है अगले प्रसंद के ओर चलते हैं भाई प्रसंद के ओर चलते हैं भाई लोगो इस नंबर का जो प्रसंद है प्रसंद संक्या 21 प्राजाओ भई आराम से ये लो प्रसंद संक्या 21 पर ठोस अए दरों में अवस्ता परिवटन के दोरान जो उस्मा उसोशित होती है उससे क्या कहते हैं देखो मैंने आपको बताया था latent है latent का मतलब क्या होता है अब ये चीज काम बताई थी 21 जो है मैं बता देता हूँ ये मैंने आपको काम बताया था ये डाइरेक्ट नहीं मिलेगा आपको लेकिन मैंने आपको ये कहता कि जब spring color के अंदर पारा काम में लेके अंदर आग लगती है तो तापमान बढ़ता है तो पारा फैलता है क्यों? क्योंकि पारे ने उस्मा ग्रेंड की जो latent होती है क्या होती है? latent उस्मा होती है वीडियो ओपन करके देखना वहाँ पे मिल जाएगा तो इसे कहते है अव्यक्त उस्मा बोले तो latent heat कहते है क्या कहते है? latent तो ठोस्पदार्ट दरुम बदलेगा इसकलर ठोस्पदार्ट ने उस्मा ली है वो पिगल कर दरुम बदलेगा तो उसने उस्मा ग्रेंड किये तो जो उस्मा उसने ग्रेंड किये वो अवियक्त है उस्मा किलाथी इंग्लिस देख लेते हैं यहां latent heat, यहां समझ में आ जाएगा यहां अवियक्त है तो आपने नाम ही नहीं सुना होगा नाम ने बोला, ठीक है, latent ज़रूर बोला है तो यह आपको समझ में आ जाते हैं इधर देखते हैं अगला है उच्छ वेग जल इस्प्रे प्रोजेक्टर प्रणाली में आग बुजाने के तीन सिद्धानते एमल्सिफिकेशन करना, भूलना, सीतलन ठंडा करना और एक कौन सा है तो वो है दोस्तो डाइलूशन नहीं है प्रिवेंशन नहीं है, एक्स्टिंशन नहीं है, यह है एक्स्पोजर, क्या है एक्स्पोजर, हालांकि यह मेरी डाइरेक्ट कहीं मेरी पीडियेप में लिखावा नहीं है यह तो समने सा प्रसन है, लेकिन डाइरेक्ट पीडियेप में नहीं है, लेकिन एक तम इसी सा प्रसन है, इमल्सिपिकेशन सीतलन हो गया, अब क्या होगा, एक्सपोजरी होगा, आप यह भी नहीं पड़ो तो यहां देखो, डाइलूट करना, पतला करना, रोक था मतलब रोक आगे दिखाते हैं, वो एक्सपोज करना ही तो होता है, चलो, नेक्स प्रसन की और चलो, आजाओ भई, नेक्स प्रसन की और, यह आपका जीके का प्रसन है, यह सामने जनरल साइन्स का प्रसन है, यह वाला, यह जनरल साइन्स का प्रसन है, कौन चाहा, अव्यक्त उसमा, द आपने आप रशाएंगे तो में दारा को मापते हैं, ग्राम में वजन को मिटर में दूरी को मापते हैं, अपने आप ही कौन बच गा, जूल परती unit mass बच गे जूल्परति यूनिट मास मास यानी वजण कितना जो यूनिट बजन है वो जलेगा तो कितनी उससे जूल जो है वो निकलेगी चलो Kids से सब्सक्राइब यह जजबा। यह जवाब हो जाएगा जवाब हो जाएगा ठीक है आगे चलो जलो भाई एक्स प्रसन की और चलो 26 नंबर का प्रसन यह रहा इस नंबर का प्रसन यह रहा आपके सामने एमसीबी जनरल साइंस का प्रसन है एमसीबी जनरल साइंस का प्रसन है फ्यूज इतार होता ना आजकल फ्यूज इतार के इस्तान पर MCB miniature circuit breaker का उप्योग करने लगे miniature circuit breaker MCB जो है पहले fuse उड़ता था, आजकल fuse नहीं उड़ता है पहले fuse उड़ता था, आजकल fuse नहीं उड़ता है आजकल क्या उड़ता है miniature जो होता है, वो box सा लगा होता है उसमें चिटपठ नीचे गिर जाते हैं फिर उपर कर देते हैं, वापस लाइट आजाती है पहले fuse होती था, fuse बाहने की जरूत नहीं है उसकी जगह MCB, तो इसका पुरा नहीं है miniature circuit breaker, circuit को break कर देती है यह आ गया National Building Code of India के अनुसार ठीक है National Building Code NBC बहुत अच्छे से बताया हो आपको NBC पहले unit बताता हूं, यह कौन सी है 27 नमबर के लिए unit है, unit number 16 building, pdf number 1 unit number 16, कौन सी building वाली building, classification of building और pdf number कौन सी है unit number 16 की pdf number है, pdf number 1 pdf number 1 में से एक कोशन आया जिटीज, ठीक है जो इमारते है H जो group काम में लेते हैं, वो किसके लिए लेते हैं तो बंडारन वाली unit के लिए, बनाई थी में एक साड़नी A, B, C, D, E, A, पैसे करके पूरी फिर A वाले किसके लिए, B वाला किसके लिए, C वाला किसके लिए जो कोड काम में लेते हैं, वी डाले के लिए क्या काम में लेंगे ठीक है, किसी जाव साइक बाउन के लिए क्या काम में लेंगे तो ऐसे यह बंडारन के लिए, A, C code से तो जिनको उपनाई लिखते हैं, तो समझ में आजाता है, यह बंडारन के लिए हैं भोलो, आराम से भी खोलो, उपन कर लो PDF देख लो, unit number 16, building वाला जो छेप्टर था उसकी PDF नमबर एक में से चेक कर लो विप्टान में तरह से राजस्तान में मैं जमाम विद्यारती जो है मेंने का था न कि मैं हरियाणा में भी इतियास बना दूगा भी या मैं जमाम विद्यारती 263 समतिंग जो आपकी पोस्ट है ना पोस्टों में देखना, में एक्जिमम विद्यार थी, वो select होंगे मेरे से पढ़े हुए में एक्जिमम में विद्यार थी होंगे, जोनोंने मेरी class पढ़ी है देखो, यहाँ पर आलंगी suit के बारे में मैंने आपको बताया नहीं है लेकिन एकदम सिंपल सा यहाँ पर एक उत्तर है इसका, इसका उत्तर आपको ऐसी देना था प्रोक्सिमिट का मतलब होता है निकट, क्या होता है निकट देखो, यह एप्रोज सूट पहन के भी हम काम करते हैं, फायर बुजाने का लेकिन एप्रोज सूट से तो लगबग 65 डिगरी सेंटिग्रेट ताप मन एप्रोज सूट से तो 65 डिगरी सेंटिग्रेट ताप मन तक ही यह अपनी सुरक्षा करता है जबकि यह जो proximity है यह 260 degree कितना? 260 degree centigrade ताप जो है वो जेल लेता है और proximity proximity का अर्थ ही होता है निकट है तो यह कर रहा है कि आखी लप्टों के बहुत करीब यानि कि निकट है बहुत करीब यानि निकट है जबाब हो जाएगा proximity suit proximity suit इस हो जाएगा? proximity suit हो जाएगा network ने फिर परिशान किया अपने को network फिर परिशान मत कर भाई 28 number का जाएगा? अलंकि 28 number जो है वो पडाईवे में से वैसे नहीं है, directly नहीं है direct PDF में से नहीं है आपट कर लो फिर ये network दोखा दे देगा anti-pirating cost दिया anti-pirating वालब anti-pirating दर्द के लिए इस पर स्टूप से लिखा हो है कहां लिखा हो है? 29 number परसंद unit number 7 first aid and rescue unit number 7 unit number 7 first aid first aid and rescue प्राइब बार्द कर दो तो यह हो गया 29 number का unit number 7 first aid and rescue वहां से आए तो आप लिखावा है दवाईया दर्द निवारक दवाईया तो दवाईया ये रादे को medicine medicine सी किस के लिए दर्द के लिए ये रादे को राद देने वाली मतला दर्द में राद देने वाली थोड़ा बहुतो दिमाग लगा नहीं पड़ेगा पिर आगे चलते हैं इस number के प्रसंद के चलते हैं झाल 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 अब देखो कोसर नमबर तीस है कि सक्रिय वाला पूछ रहा है कोसर नमबर तीस कहां क्या रही है कोसर नमबर तीस एक्टिव यह अपने तेरा तीस रह यह पीडियेपे से नहीं है ठीक है यह डायरेक्ट पढ़ाईवे में से नहीं है लेकिन इसका देखो उत्तर आपको बताता हूँ सिंपल इमन में से कौन सा सक्रिय अगनी सुरक्षा प्रनाली है सक्रिय अगनी सुरक्षा की बात कर रहा है तो यह कर रहा है कि सक्रिय रूप से अगनी सुरक्षा प्रनाली कौन सी है आग से सुरक्षा की प्रनाली कौन सी है आग से बचने की प्रनाली कौन सी है तो आग से बचने की जो प्रनाली है इसके अंदर सीधा सीधा ही क्या हो जाएगा इस अग को एक्टिव रूप से हात्वाथ बुजाना इसको तो आप क्या करेंगे यह जो लकड़े इनको पकड़ के बाहर खेच लोगे यानि कि जलने वाला पदार तो इसको हटा दोगे तो यहां पर सुरक्षा हो जाएगे आग इगनीशन का ऑर्थी क्या होता है जड़ी इससरेग को कम करें आराम से किसी को मीनिंग पता था इसका तो वह इसका जवाब कर सकता है अब बता दूंगा मैं से सेलेक्षन का क्रेटिरिया अगला देखो निमली कितमे से कौन सी जहरी लिगाइस है जनरल साइंस का परसन है आरगन हीलियम नहीं है कारबन डायोकसाइड भी नहीं है सल्फर डायोकसाइड है एसो टू जो अमले वर्षा करती है जहरी लिग होती है साइंस का परसन है ठीक है अब देखो यह अगला जो परसन है थर्टी टू नंबर परसन इसे थर्टी टू नंबर परसन पर थोड़ा सा गोर फरमाओ यह मैंने आपको नहीं पड़ाया था मैं बता देता हूं क्यों क्योंकि आपके सलेबस में रोप कहीं दिया हुआ ही नही इस लेबस में नहीं लिख रखा था ठीक है लेकिन जिन बचोंने मेरी PDF पड़िये जिन बचोंने PDF पड़िये बुक की बुक PDF है कौन सी दो PDF जारी की थी मैंने एक तो जो बुक वाली थी किताब वाली ठीक है उसमें और एक अबजेक्टिव वाली उसमें दोनों के अंदर ये प्रसंद जो है वो है अरे सिंथेटिक मतलब है और वैसे ही देख लो मनीला कपासर और साइसल तो नहीं होता है ठीक है क्योंकि सिंथेटिक बनाया हुआ मानव द्वारा निर्मित कौन है तो नाइलोन होता है नाइलोन पेट के थोड़ी लगता है सिंथेसिस किया जाता है बनाया जाता है सिंथेसिस का मतलब होता है बनाया हुआ मानव की द्वारा बनाया हुआ तो नाइलोन हो गया जो जिन्होंने बुक की पीडियाप पड़ी थी आपके यह topic होता तो वहां से automatic ही होती ही लेकिन आपके syllabus में topic नहीं था, इसलिए मैंने पढ़ाए नहीं, लेकिन bookipedia लगबक सबी बच्चों के पास पहुंची है, जो जिन बच्चों ने मेरा बैच लिया तो उनके पास तो है, तो यहां से आपका यह person सही हो गया, follow yes कि no, ठीक जो इस तीस नंबर ऑगा पहसा पर्साद है यह यूनित नंवर एक समझाई का पृ margin 94 यह ओर उनित नंबर 1, PDF नंबर 3 यह यह य्याई है, यह और पीडिएफफ नंबर इतनी 3 से Chemistry of Fire वाली जो यूनिट है उस यूनिट से ये परसन आया है Chemistry of Fire वाली जो यूनिट है उस यूनिट से ये परसन आया है उसमें तीसरे नंबर की जो PDF ना उस तीसरे नंबर की PDF में एज़िटीज लिखावा है क्या-क्या विकीरन भी बता रखा है, उसमा संचन के लिए मैंने कन्वेंशन भी बता रखा है, कंडेंशन भी बता रखा है तो ये तिनों तो विदिया है ये कराय कौन सी नहीं है तो विस्पोर्ट नहीं है, कौन सी नहीं है विस्पोर्ट होना उसमा संचन थोड़ी होता है विस्पोर्ट होना उसमा संचन नहीं होता है बात के लिए रुई की नहीं हो गई तो ये तीनों तो हैं पड़ा रखें इन तीनों के लावा कौन सा गया विस्पोर्ट लो देदो उत्तर कहां दिकता रही है चलो, अब चलते हैं आगे, ले प्रसंद की और 35 नमबर का प्रसंद, ये रहा, प्रसंद संक्या, 35 की और चलते हैं दोस्तों, फूम करते हैं, टिक है, प्रसंद संक्या, 35, ये पराबैंगनि डिटेक्टर NM से ये जनरल साइंस का प्रसंद है, C program, ये GK का आपका computer का प्रसंद है, कुल बार्ड ये भी आपके GK का प्रसंद है, ये आपके GK का है, पाइथन में function, ये भी आपका कोई computer अगर अगर सा प्रसंद है, 40 नमबर प्याओ, ये रहा, 49 नमबर, जूम करते हैं, ये इसमें कोई अपना, ये भी नहीं है, ये भी न 44 पे, हाँ, आजाओ, इसमें है, अपने subject के question, इस PDF में है, देखो, यहां पर पर संक्या, चम्वालीष क्या करा है, पर संक्या, चम्वालीष क्या करा है, और कहां से आए, पहले तो ये जानेंगे, अपन, पर संक्या, जो चम्वालीष है दोस्तो, मोनिका सर, मेरा account, अच्छा, यह अच्छा है, अरियाना का है, यह तो मैं काउंटेंट के लिए भी जनवरी के अंदर, तो आपको मैं कमस्रम एक मैने क्लास से दूँगा, उस अंदर करवा दूगा, जब किसी मारत का उपयोग, एक से अधिक परकार के अधिबों के लिए क्या जाता है, इस प बिल्डिंग वाले से आया है, बिल्डिंग वाले से आया है, एक से जाधा करेंगे तो मिस्त्री तदिब होगो जाएगा, छोड़े यार, क्या यह परसन है क्या कोई, ठीक है, इस पार्च पाइप की सुरक्षा उपयोगी है, यह वातन जो है, वो एबरजन से बजाता है, खोजगो खराब होने छे, अगला है, देखो यह प्रसन पढ़ायवे में से नहीं है, कौन सा, शियाली स्वाँ, और इसका प्रोपर आंस्वर भी मैं अभी नहीं बता पाऊंगा, देख के बता पाऊंगा, सेंताली स्वाँ जो कोशन है, फोर्टी शेवन, जाओंगा, वहां बिजली का लेंप का नहीं करेंगे, दूफान लेंप का नहीं करेंगे, पोटेवल इलेक्ट्रिक बोक्स लेंप का करेंगे, या सुरक्षा लेंप, यह और नहीं हो, देखना पड़ेगा, असलम का नहां भाई, समस्यारी है, तो मामला खराब हो रखा है, नहीं तो सारा सही चलता था, नेटवर्क नहीं तो आज अपनी रखी है, खारी खोटी, तो प्रोब्लम, जो पीडिएप है, वाटर रिले, वो पीडिएप देख लो, और ताल इस नंबर के लिए, सी जवाब हो जाएगा, फिर य ये कोड जो है, ये कोड है, मैंने आपको जो बुक दी थी थी न, पीडिएप, जो पीडिएप दी थी, बुक पीडिएप, दोनों बुक पीडिएप में, बुक पीडिएप जो दी थी, आपको एक ठोरी की दी थी, और एक आपको दी थी किसकी, MCQ दोनों में है, हालां कि मै आपको directly class में नहीं बता है लेकिन उनमें लिखावा था क्योंकि यह रठने की चीज थी आपकी यह यह कलो इसको कि पानी इतने degree centigrade पर इतने degree centigrade वाई मंडल यह दाप पर उबलता है यह ताप आप आप नहीं होगा ताप होगा और 100 degree पर उबलता है सब को बताएगा यह एक्स्टेंशन लेडर का मतलब इस्तारी सीडी का उसको उपर ठने यह नीचे करने के लिए utility rope को क्या कहा दाता है तो जो utility rope है उस rope को हम क्या कते है अचा utility rope पूछ रही है तो इसमें hard line या तार रसी भी हो सकता है दोनों में से या तो hard line होगा या अब रोज शूट जो है वह है पैसे डिग्री सेंटिग्रेट तक करता है भी बताए था यह बतायवा नहीं है इसमें साथ डिटेक्टर हो सकता है इस परसन को एक बार छोड़ दो में देखके एक लास में आपको बताऊंगा इसका जवाब क्या होगा इसका जवाब होगा इसका जवाब हो जाएगा डिग्राव D में D जवाब हो जाएगा जो दातों की आग है इसकी आग है दातों की आग है जलो आगे जलो फटापट जब तक यह आ रहा है अपना नेट्वर का रहा है अचलेट लेलेना भई आराम से मिला लेना 6658 नंबर पे चलेगे बना क्या गए इसमें क्या कोई में है अन्हें बिलकुल है पूल है देखो यह रहा 68 नमबर का फोम का उतपादन फोम कंसंट्रेट को खालिस्तान के साथ विलाकर क्या जाता है अरे भाई फोम एंड फोम मेकिंग के अंदर बता है मैंने अच्छा नमबर यूनिट नमबर 20 फोम एंड फोम मेकिंग में उनिट नमबर 20 वहां से उसने देखो पैरीट नमबर 68 के अंदर ज्यादा प्रेयरिटी किसकी है ज्यादा पानी की क्योग्यूंकि कंसंट्रेशन की बात करेंगे तो कंसंट्रेशन पानी के साथ होता है कालिस्तान प्रकार के अगनी सामक बंडारन कंटेनर से निर्वेन के लिए अपना दबाव परदान करते हैं देखो दबाव देखा जाए तो सब में होता है लगबक सारे प्रेसर पर काम करते हैं लेकिन इसका सही जवाब होगा D ज्यादा प्रेसर होता है 745 CO2 जो है इसमें प्रेसर 745 जो है PSI होता है अगर DCP की बात करेंगे तो DCP में 150 ही होता है DC में प्रेसर 150 PSI ही होता है लेकिन इसमें जज़ादा होता है तो प्रेसर ज़्यादा CO2 में है तो एक रहे कि किस परकार के अगनी समक बंडारन कंटेनर से निर्वेन के लिए, यानि पधार्थ के बाहर निकलने के लिए, अपना दबाउ प्रदान क्या आता है, तो CO2 परकार के अगने सामक, बंडारन कंटेनर से, निर्वेन के लिए, जो है वो दाब काम में आता है, यानि CO2 वाले होते हैं, अप्रोक से धान रखना ये 9 लिटर तो मैंने बता रख आपको ठीक है 2 गेलन लेकिन गैस काटे इसका वजन मैंने नहीं लिखा रखा है इसका जवाब जो हो जाएगा इसका सीदा सीदा जवाब पड़ा है इसका सीदा सीदा जवाब पड़ा है एक इतर नंबर का यूनिट नंबर 25 जो बीए सेट है वहाँ से यूनिट नंबर 25 से ये परसन आया है यूनिट नंबर 25 बीए सेट से सीधा सीधा पुछाए C-A-B-A तो इसका पूरा नाम हो जाएगा Compressed Air Breathing Air Breathing Apparaturs A हो जाएगा जवाब क्या हो जाएगा कितर का जवाब हो जाएगा C-A-B-A का जवाब क्या हो जाएगा Compressed Air Breathing Apparaturs Unit No. पत्चे ना आपके पास MCQ PDF वहाँ भी देख ले ना HGT's आपको person मिल जाएगा आपे भी आपको HGT's question मिल जाएगा Question के अंदर भी देखोगे ना PDF में वहाँ भी Sandeep अभी बताऊंगा यार कटोप के लिए भी आज मैं से पूरा दिमाग खराब कर रखा है नेटवर्क ने अपना कितना समय वेष्ट कर दी देखो अगला person लो भाई ये लो भाई साव अगला person पैतर नंबर का person देखो 72 नंबर का person देखो 392 रंके लिए मुंगा मुंगा करके लिखाया था मैंने M-A-U-N-G ऐसा ही spilling थी उसको ग्रीन करके भी आपको लिखा हुआ है वहाँ पी बताया हुआ है कि ग्रीन ठीक है उसके लिए होता है 392 है पैसे लिए क्या होता है 392 होता है दोस्तो मानव सरीर का सामने ता आप मान मानव सरीर का सामने ता आप माने तो जनरल साइंस का परसन है simple सा 37 डिग्री सेंटीग्रेड यह एक और परसन है नीचे oxygen का रासानिक सुत्र oxygen का रासानिक सुत्र है यह तो unit number 1 में ही मने आपको बता दिया था आराम से देख लो जाके oxygen का रासानिक सुत्र जो है यह unit number 1 में PDF से इमार्त को सुरक्षा परदान करती है यह unit number 2 PDF number 1 से आएगा sprinkler से ही जवाब हो जाएगा उसके लिए से ही जवाब क्या हो जाएगा sprinkler आंतरिक परणाली आंतरिक आग से आंतरिक आग में तो sprinkler ही लगे होते है तो room बंद है और अंदर ही अंदर आग लगी टेंपरिचर बनेगा तो sprinkler ही काम करना चालो करेंगे unit number 2 PDF number 1 जो है उसमें जाके देख लो adjectives वहाँ पे लिखा हुआ है सिदा सिदा Celsius में पानी ठोज सवस्ता में बदल जाता है जनरल साइंस का परसन 0 डिगरी पर बरप जम जाएगी ठील में अचा दर्द बोल दिया है नहीं स्वरि दढ़ क्याणक और डवलक ahh ऐव में बोल डिया हुगा अग्ला अगला देखो यह कि रहा है खालिस्तान तब बनता है जब मिस्रनिय तरल एक साथ उत्तेजित होते हैं और एक तरल दूसरे पर फैल जाता है एक तरल दूसरे पर फैलेगा तो दरोपदार्तों के आग को जैसे पेट्रोल डिजल के आग को बजाने के लिए फोम डालेंगे तो एक पर दूसरा फैल रहा है ना तो वह हो जाएगा समूधरिंग पढ़ाय हुआ है यूनिट नंबर एक यूनिट नंबर एक पीडियेप नं ये है एस्टा गूइनसर वाली यूनिट है इतने अंदर है अब इता जेता हूं और यूनिट यूनिट नंबर दस फायर एक्स्टी गूइनसर के अंदर ये ऐसे लिख रखा है उपर लाइन लिख रहे है है हाइड्रो स्टेटिक दबाओ प्रिचन पर फैक पांच वर्स प आपका computer का, ये computer का आगया, ये का आगया, फिरे इसमें, ये भी आपका science का, general science का से एक person है, बता देता हूँ, बता भी देता हूँ, आपका, ये में लिकिते में से, बोतिक मात्राओं का, कौन सा, एक हुग में सम्मान ही काई को दर्शाएगा, इस सम्मान को दर्शाएगा, उसमा और तापमान सम्मान को दर्शाएगा, ताप अलग होता है, मोल बजन होता है, उसमा और कार ये दोनों अल उसको क्या कोंटर फायर कहते हैं, इसकी उनेट बताता वह कितना नंबर है? के स treasury अने तो पूर्व अगनी योजना नाम से इस पस्त हैं, पूर अगने योजना नाम से सिसीन अगाटे को खाल सीना है. इतना नमबर है? 96 नमबर है ना? 86 की unit number भूल गया मैं जो unit number कौण ची है? जंगल की आग जो है ना? village वेकरा village आग village fire village fire और village fire के अंदर ही मैंने आपको जो जंगल की आग पढढ रही है, जंगल की आग उसके अंदर बता रहा आराम से देख लेना, बुक के अंदर भी है, तो नोट्स है ना, बुक उसमें भी है, M.C.Q. आली बुक में भी है, जिट इस परसन है, पस नाम इसका काउंटर फायर लिखावा, इतना ध्यान रखना, ठीक है, काउंटर फायर नाम है इसका, असलम भाहत करा रहा हूं यारा, आस तो, तो गया, चलो, आगे बढ़ते हैं, झाल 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 वा क्या एक इसमें ये परसन आया आपके कि निम्न में इसे कौन सी गैर जवलन से लिया नी जो जलती नहीं है गैर जवलन का मतलब हो गया जो जलती नहीं है तो गैर जवलन जो जलती नहीं है तो देखो इसमें मैथे नहीं ये भी जलेगी इसमें भी आइडोकर्बने जलेगा ये नहीं जलेगी भी कि अजिए फांब्स में सेटी शिगर होगे यूइनिट नंबर एक और पीडी एप नंबर एक है ये इनिट नंबर एक कि ये यूट नंबर एक कि इनों पीडी एप से कापी पर्सन हैं भी सब आज मज़ा नहीं आरार यार दिमाग का दियो आनि कि इस प्रेय का प्रेयोग खालिस्ताना आग पर नहीं किया जाता सबको पताए कि इस पर नहीं करेंगे C पर नहीं करेंगे कि इस C में दातुएं होती है C वर्ग में दातुएं होती है दातों पर पानी का उप्योग नहीं करेंगे C वर्ग में दातों होती है और यह चीज यूनिट नमबर तो पानी के इस्प्रे का प्रयोग सी वर्ग की आग पर नहीं करेंगे सी वर्ग की आग पर नहीं करेंगे जोड़ेंगे तो यूगमन कर दाएगा कप्लिंग और यह नमबर 13 नमबर एक में से है पर नमबर एक में से है ऑदमर तेरा और पीदियर नमर एक होस पिटिंग ऑस पिटिंग से है के ओस पिटिंग 89 में आएगा coupling unit number 13 pdf number 1 hose fitting से आए AR alcohol resistance नमबर 63 दुबारा देख देंगे अभी question number 63 को वापस देख ये NBC ये नीचे ये national building code national building code building वाली units ये आया है national building code वाली units ये आया है ऐसे कैसे जो book आपको pdf दी थी उसके अंदर भी ditto ऐसे कैसे लिखा हुए NBC का पुरा नाम है national building code पुरा नाम है national code national अटक अटका के भी कैसे ये पूरे हो जाएं अपने person ताकि आप दुबारा चला के देखो तो इसे चलते आप किये अट आपको वां मिल जायेगा उसमें तो तीन यह आपके दिये हैं तीन खोज्रील का व्यास सामानेत है खोज्रील के व्यास की बात करें तो जो खोज्रील का व्यास है ना यह खोज्रील का व्यास कितना है 22 नमबर का परसन खोज्रील का व्यास आपको देखना है यह यूनिट नमबर 12 से आया है मैंने 19 mm लिखा रखा है लेकिन 19 mm option में नहीं है तो 20 mm हो जाएगा Now unit 12 होज से ये 20 mm मैंने आपको जाए 20 mm लिखा रखा है वहाँ or 92 ब इस से 20 mm लिखा रखा है इसमें 20 mm हो जाएगा इसका जवाब namely unit 12 होज ये है unit number 12 होज वाली units झाल संतरड जैस के इन से से लिगार नमबर ऑट मेंचे त्यूंग से हैं यह ला ही तहले को पता नियुंगर द्युतन के बारे मरें फिर इसमें देखो दो प्रसंद हो रहे हैं एक प्रसंद तो क्या है कि बिजली से एक प्रसंद तो है बिजली से आग लगने की इस्तिति में किस परकार के अगनी सामक का प्रयोग नहीं करना चाहिए बिजली की आग में किसका प्रयोग नहीं करोगे भिया तो unit number 5 fire extinguisher से आया है फोम आग का यूज नहीं करेंगे यह unit number 5 से है fire extinguisher fire extinguisher unit number 5 fire extinguisher यह प्रसन आया है यह यहां से उठाया है यह यहां से उठाया गया है ठीक है यह तो आपका computer का हो गया computer का हो गया और yellow last की और चलते हैं yellow भाई last की और चलते हैं इसमें आपके दो प्रसन हैं अपने subject के उन्थ अप्यापन focus करते हैं एक तो है note का प्रियोग आपके गाठे भी नहीं दिवी थी लेकिन मैंने आपको जो pdf दी थी थी ना कौन सी? book pdf उस book pdf के अंदर ये प्रसन है book pdf के अंदर ये प्रसन है chair note कहते हैं इसको doctori gart कहते है doctori gart chair note ये doctori gart भी इसको कहते हैं chair note कहते है chair note ही रख लो उसको तो इस तरह से बानते है जिसमें व्यक्ति को इस तरह से बैठा देते हैं वो बैठ जाता है जे चेर की तरह है एक इमारत में किसी भी बिंदू से अंतिम निकास तक निकलने के सातन का इसाब बनने वाले मार को क्या का जाता है बाइसाब बहुत बड़ी हा तरीके से ये प्रसंद बताये हुआ है unit number 19 S-cap unit number 19 S-cap में पूरा बताया हुआ है complete बताया हुआ है इससे अपन क्या कहेंगे S-cap route कहेंगे बचाओ का रास्ता S-cap route कहेंगे unit number 19 से देख लेना unit number 19 से देख लेना अराम से S-cap ये देख लो आपके कितने कोशन हो गए तो मैं बता देता हूँ आपको एक दो आर पांच छे पात आठ आठ एक रहे है या परा या इस थीस इस आई इस यूए बीस इस इस कि कह से बिखाव को शाय निन्स, जाय थोड़ पर चाहिए, अब ये मालनों दॉटे तोड़ पर, अच्छे से अनुबव है कि कहां से परसन आएगार क्या क्या आ सकता है इस सलेबस में से और देख लो जो बच्याराम से पढ़के गए हैं वो सलेक्ट भी हो जाएंगे मेरे हिसाब से जिनके ये मान के चलो कि 50-60 कोसन के इर्द गिर्द जो है ना मैं अगले वीडियो में कट ओप के साथ आऊँगा और अच्छे नेटवर्क के साथ आऊँगा माँ भी चाता हूँ आज नेटवर्क के कारण आपको भी एस सुई